आज हम बनाएंगे छोटे बच्चे के लिए बिब या आप इसे एपलिन भी कह सकते हैं क्योंकि जब भी हम छोटे बच्चे को कुछ खिलाते या पिलाते हैं तो वो कपड़े पर गिर जाता है जिससे बच्चे के कपड़े खराब हो जाते हैं और हमें बार-बार बच्चे के कपड़े बदलने पड़ते हैं तो आज हम जो एपलिन बनाएंगे वो बच्चे के कपड़े को पूरा कवर करेगा जिससे बच्चे के कपड़े बिल्कुल भी खराब नहीं होंगे तो चलिए शुरू करते हैं इसके लिए देखिए मैंने सेम साइज के दू कपड़े के पीसिस कट किये हैं लैन्थ हैस की 15 इंच और विर्थ हैस की 12 इंच तो सबसे पहले हम इसे इस तरह से सेंटर से फोल्ड करेंगे दोनों कपड़ों को देखिए इस सरे से अब देखिए यहां से हम उपर की तरब 6 इंच पे निसान लगाएंगे यहां से भी उपर की तरब 6 इंच पे निसान लगाएंगे अब इन निसानों को इस तरह मिला लेंगे सीधा देखे सीधा मिला लिया हमने से अब देखे हम यहां से इस कॉर्नर से इस तरह उपर की तरह प्रकेंगे 2 इंच पे इस तरह निसान लगाएंगे अब यहां से इस तरह मिलाते रहे यहां तक हम गुलाई देदेंगे इस तरह से यहां से इस निसान तक लाएंगे आप यहां से यहां तक हमने इस गुलाई दे दिये अब यह बंसाइड है यहां से इस तरह से अंधर की तरफ ट्व और फीनिसाल लगाएंगे लेके ट्वाइण फीनिसाल लगा लिया अब इस तरह है नीचे क्पार भखते वे 3 इंच तक नीचे खीच लेंगे यहां से भी 2.5 इंच भी निसान लगाएंगे अब यहां से गुलाई दे देंगे देखे गुलाई दे दी हमने अब यहां से हम नीचे की तरफ 1 इंच भी निसान लगाएंगे अब देखे इस निसान से इंच टेप रखेंगे इस निसान तक और एक लाइन खीच लेंगे इस तरह से देखे गले की यहां से गले से इस तरह से यहां तक 6 इंच है तो इसके सेंटर में इसान लगाएंगे 3 इंच बे देखे अब इस निसान से इंची टेप को इस तरह रखेंगे 3 इंच अंदर की तरफ यहां पे एक निसान लगाएंगे और इस निसान से इस तरह गुलाई देते वे हम इस निसान तक मिलाएंगे यहां से गुलाई देते वे इस निसान तक लाएंगे इस निसान तक यह देखे इस तरह है अब यहां से गुलाई देते यहां तक ले जाएंगे देखे इस तरह है यह देखिए अब इसे एक रत्रा भटाते हैं आप देखिए हमें खाली स्वापिंग बैग लेंगे इसकी जगा पुरान टावल का यूज़ भी कर सकते हैं इस कपड़े को इस तरह रखेंगे इसके उपर इस तरह से और निसान लगा लेंगे इस तरह रखते हैं निसान लगा लेंगे देरे निशान हमने लगा लिये, अब इसे अगर डाग देंगे, अब इसे भी कट कर लेंगे देखे इसे भी हमने कट कर लिया है, वापिंग बैक की जगा आप कुराण कपड़े की उल्टी साइड है इसे इस तरह से सेंटर में रखेंगे इस तरह है अब इसे उल्टी साइड नीची की तरफ रखेंगे इसे इसके उपर भीछा लेंगे अब हम इस तरह रखते हुए इसके चादरो तरफ इस तरह किनारी किनारी के सिलाय लगा कर इने जोड लेंगे इन सभी कपड़ों को सिलाय लगा कर जोड देंगे आप चाहें तो पहले सुई धागे से कच्चा भी कर सकते हैं इसमें देखिए इसमें हमने चार तरफ से किनारी किनारे किनारे लगाकर तिनों कपड़ों को आपस में जोल लिया है यह देखीह है अब इसे एक तरफ रखेंगे अब देखिए दूसरे कपड़ें में जोलेगे एक पट्टी लेंगे देखे इस तरह रखेंगे और इस तरह घुमाते वे इस तरह से यहां से यहां तक सिलाई लगाकर इसे जोड लेंगे यहां से यहां तक किनारे किनारे कि सिलाई लगाकर इसे जोड लेंगे दूसरी पट्टी लेंगे इसे भी इस तरह रखेंगे और इस तरह गुलाई में घुमाते वे यहां से यहां तक सलय लगाकर इसे भी जोड लेंगे देखिए, पट्टी को इसा तरह गुलाई में रखते हुए हमने हाँ से-हा तक सिलाय लगा कर जोड़ लिए यह देखिए, इस तरह, इस तरह भी गुलाई में जोड़ लिए ऐसे अब इसा इसा पलटिएंगे, एक्स्ट्रा पट्टी हम राद में कट कर लेंगे इसे इस तरह फोल्ड करेंगे इस तरह रखेंगे पुरो गुलाई में इस तरह से इस तरह रखते वे यहां से यहां तक सिलाई लगाकर पाइपिन बना लेंगे और एक्स्ट्रा पट्टी कट कर लेंगे इसी तरह इस तरह भी पट्टी कोपर की तरह फोल्ड करते वे इस तरह रखते वे इसमें भी यहां से यहां तर गुलाई में पाइपन बना लेंगे देखे, पट्टि अधर के लिए कर लिए, इस साइड भी पाई पर लिए, अब इससे एक साइड रखेंगे, अब देखे, मैंने छोट छोटे पट्टि आ हाँ और कट कियें, और फिस पट्टि अब इने जोड़के एक लंबी पट्टी त्यार कर लेंगे इस तरह रखेंगे इस तरह ऐसे और यहां से यहां तक सिलाई लगा कर इने जोड लेंगे तीनों पट्टियों को जोड लेंगे देखे पट्टी को हमने जोड लिया है इस तरह से यहाँ से सिलाई को खोल के प्रेस कर लिया है रिकासा दुनों साइड में देखे इस तरह है अब एक तरफ रखेंगे इसे इसे लेंगे अब देखिए पट्टी को लेंगे सबसे पहले हम इस तरह रखते वे यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा लेंगे इसमें अब इस तरह करेंगे अब देखिए इस निसान को पकड़ेंगे यहां पर रखेंगे और इस तरह सिलाई से पट्टी को गोलाई में इस तरह यहां से यहां तक सिलाई लगाकर जोड लेंगे यहां तक सिलाई लगाकर जोड लेंगे इसे देखे इस तरह से 5 इंच का gap देते वे हमने इस निसान से इस तरह घुमाते वे यहां तक सिलाई लगा लिए अब हम इस सिलाई से इस तरह फिर से 5 इंच का निसान लगाएंगे यह देखे 5 इंच वे निसान लगा लिया यहां से यहां तक हमने अब इस निसान को इस तरह रखेंगे इस पर इस तरह से और यहां से यहां तक सिलाई लगाकर इस जोड देंगे देखिए इस निसान से यहां तक हमने इस लाई लगाकर पट्टी जोड लिए अब एक्स्टर पट्टी हम कट कर लेंगे यहां से इस तरह से अब अब हमें इसे पल्टेंगे इस तरह से आप देखे पत्टी को इस तरह ओपर की तरह फोल्ड करेंगे इस तरह से सिलाई लगाते जाएंगे देखिए यहां पे भी पट्टी फोल्ड करेंगे ुस पे भी सिलाई लगाते जाएंगे इस तरह से पूरी गुलाई में यहां से यहां तक पट्टी के पाइपनों लालेंगे Tex Saan लगाएंगे देखिए इस तरह से अब देखिए एक लंबी पट्टी मैंने और जोड लगा कर त्यार किये अब यहां से हम इस तरह से 11 इंच में निसान लगाएंगे अब इसे लेंगे देखिए निसान लगाया हमने इस तरह से यहां रखेंगे बस तरह गुलाई में घुमाते वे यहां से यहां तक सिलाई लगा कर जोड लेंगे देखिए इस निसान से पट्टी को रखते वे गुलाई में हमने गले में यहां से यहां तरह जोड लिया है सिलाई से और इतनी ही पट्टी हमने यहां पर छोड़ दिये अब देखी अब हम यहाँ पे हलकल के से गुलाई में कट लगा लेंगे उसं सिर्दर पलटेगे इस तरह से पर्टि को इसे पलटेगे इस तरह से इस तरह पलटते वे इसमें सिलाई लगाते जाएंगे इस तरह से पूरी पट्टी में सिलाई लगा लेंगे हाँ से यहाँ तर अफिसे इस तरह फोल्ड करते वे पूरे गले में देखे इस तरह इसमें भी सिलाई लगाते जाएंगे देखे इस तरह से पट्टी को उपर तरह फोल्ड करते हुए इस तरह पाइपिन बनाते जाएंगे देखे इस तरह से देखे इस तरह और यहां से यहां तक पाइपिन बना लेंगे देखिए पट्टी को इस तरह उपर की तरह फोल्ड करते हैं हमने यहां से यहां तक सलाई लगा लिए हमारे दोनों डोरिया भी त्यार होई है और गले में यहां पर पाइपिन भी लग गई है देखिए छोटे बच्चे के लिए आप बार बार यूज़े लेडी है इसे आप तरफ से भना सकते हैं आप बच्चे को और इस तरह के आपरिल मार्केट में काफी महेंगे मिलते हैं तो आप थोड़े से टाइम में इसे आसानी से घर पर ही पुराने कपड़ों से बना सकते हैं